नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम है नेहा, स्वागत है आपका इट नेहा एडुकेटर चैनल पर। तो जैसे कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जो NTT के जो शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट्स है उनका जो डेट है वो फिक्स हो गया है। उसका काफ़ी पहले ही नोटिफिकेशन आ गया था, तो आपने देख लिया होगा, सभी को पता है कि कब क्या डेट मिली है, किस तारीख को जो है वहाँ पे वेरिफिकेशन के लिए जाना है। तो इसके लिए मैंने पहले भी वीडियो बनाया था कि आपको क्या-क्या चीज़ें लेके जानी है। तो अब इसमें आगे बात कर लेते हैं कि जो आपका कैरेक्टर certificate है तो उसमें काफ़ी ज़्यादा क्वेरीज मेरे पास आई है कि जो ये certificate है वो कैसे बनाए। तो मैंने आपको बताया था कि मोस्टली जो ये बनाया जाता है वो कॉलेज अगर आपकी है अभी भी तो वहाँ से बनवा सकते हैं। लेकिन जैसे आपको अभी जो डेट है वो अभी जो लेटेस्ट है वो है 19 अगस्त की मिली है, ठीक है, फर्स्ट वाली। तो इसमें आप एक काम ये कर सकते हैं, जो पास में कोई भी थाना हो वहाँ पर जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। तो आप जब भी वहाँ पर जाएं तो आप अपना जो पूरी डॉक्यूमेंट है वो लेकर जाएं। जैसे आपके पास होना चाहिए आधार कार्ड होना चाहिए, कि फ़ोटो वगैरह होनी चाहिए, या टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट ले जा सकते हैं, और उधर ये बैंक अकाउंट जो डायरी की फ़ोटोकॉपी ले जा सकते हैं। तो आप ये सारा सामान लेके वहाँ पे जाएं, क्योंकि अगर आपके पास डॉक्यूमेंट वगैरह उस टाइम होंगे तो जैसे वो आगे की प्रोसेस बताएंगे तो आप उसको फुलफ़िल कर लेंगे, ठीक है। तो ये है इम्पॉर्टेंट, क्योंकि ये जो चरित्र प्रमाण पत्र है वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अगर आप ये नहीं लेके जाएंगे तो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पूरा नहीं होगा। ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है आपका ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पूरा करने के लिए, क्योंकि मैंने काफ़ी पहले से ही जैसे ही रिज़ल्ट आया था उसके बाद ही मैंने बता दिया था कि आपको जो इसमें जो भी डॉक्यूमेंट ज़रूरी है वो कौन-कौन से है। आधार कार्ड ये सारे तो है ही, लेकिन इसमें मैंने कब से कम से कम दस दिन पहले से मैं बता बता रही हूँ आपको कि जो कैरेक्टर certificate है वो आपको बनवाना है। जैसे और जो बीएड कॉलेज वगैरह है इनमें से तो एक कॉलेज चली रही है, लेकिन NTT का जो है वो राजस्थान में काफ़ी पहले से बंद हो गई है। अगर आपकी कॉलेज नहीं है तो आप एक काम यही कर सकते हैं, तो ब्लॉक लेवल पे बन जाता है ये जो कैरेक्टर certificate है वो, या फिर आप पास ही में जो थाना है वहाँ पर जाके आप बनवा सकते हैं। और जैसे आपकी डेट मिली है ये 19 अगस्त, उससे पहले आ जाएगा अगर किसी ने अप्लाई नहीं किया है, क्योंकि बहुत लोगों को तो पता भी है कि कैरेक्टर certificate कैसे बनता है, जिन लोगों को पता नहीं है उनके लिए वीडियो है। तो आप कल ही जाके वहाँ जाके अपने डॉक्यूमेंट्स ले जाएं और पूरी प्रोसेस कर दें, आप फॉर्म लेके वहाँ पे फिलअप कर दें, और जो भी वहाँ पर जो जमा होगा, अगर पैसे वैसे जमा होते हैं एसबीआई का बैंक अकाउंट वगैरह से कोई चालान वगैरह कटता है तो वो उसी टाइम करवा के आप आ सकते हैं। हालांकि कल तो सेकंड सैटरडे भी है, लेकिन आप पहले और जो प्रोसेस है वो पूरा कर सकते हैं। तो आप कल ही जाके एक बार जो पास में आपका जो भी थाना लगता है वहाँ पर ज़रूर जाके आएँ, इससे आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी ये जल्दी से जल्दी बनवाने के अंदर।
और जिसने अभी तक चेक नहीं किया है कि आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब है तो आप इसमें चेक कर सकते हैं। ये फ़र्स्ट जो है, इसमें आप अपना रोल नंबर इसमें चेक कर सकते हैं कि कौन से वाले में है। तो इसमें जो स्केड्यूल हुई है तो पहले उन्नीस अगस्त है दूसरी डेट जो है वो बीस अगस्त है, उसके पास इक्कीस अगस्त मिली है। ये तो नॉन टीएसपी के लिए था और और उसके बाद है बाईस तो काफ़ी सारी डेट्स यहाँ पे आई है। तेईस अगस्त को भी है, ये चौबीस अगस्त को है, सॉरी छब्बीस अगस्त को है, सत्ताईस अगस्त को भी है, एक अट्ठाईस को है। अब जो टीएसपी एरिया है तो वहाँ पे जो स्टार्ट होने वाली है वो उनतीस से स्टार्ट होने वाली है। तो आप जिस भी एरिया में आते हैं टीएसपी में है तो आप अपनी डेट देख लें, या फिर नॉन टीएसपी में तो आपकी डेट इससे पहले ही अट्ठाईस तक है, फिर तीस को भी है, फिर हाँ दो, तो मतलब ये अट्ठारह से स्टार्ट होके ये दो सितंबर तक ख़त्म हो रही है। तो आप इसमें जो ये अगर आपके पास पीडीएफ नहीं है तो ये आप डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं तो आपको जो इसका डाउनलोड का लिंक जो मैं है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद अपना जो रोल नंबर है वो चेक कर सकते हैं। और इसके अलावा जो पूरा प्रोसेस है कि आपको जो आवेदन फिल करना है तो वो आप जाके ज़रूर आवेदन पूरा फिल कर दें अपना, जिनका भी इसमें शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट्स है उनका आ गया होगा, तो वहाँ पर जो फ़ीस है वो भी पेमेंट कर सकते हैं। तो इसमें लिखा हुआ है विस्तृत आवेदन दो प्रतियों में अलग अलग लाना है, विस्तृत आवेदन की फ़ोटो प्रति स्वीकार की नहीं की जाएगी। और उसके बाद है विस्तृत आवेदन की एक प्रति के साथ सौ रुपये का भारतीय पोस्टल ऑर्डर और सचिव राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर के नाम से संलग्न करना है, तो वो आप कर ही लेंगे। उसके बाद है शैक्षणिक योग्यता या फिर अनुभव अगर है आपके पास, आयु श्रेणी या फिर अनुसूचित जाति और जनजाति या फिर किसी में आपने जो आरक्षण के लिए लगाया था, आपका जो भी सर्टिफिकेट है, जो कास्ट सर्टिफिकेट है, तो वो लगा ज़रूर लेके जाएं। ओबीसी से भरा तो ओबीसी का लेके जाएं, एसटी का एससी का। इसके अलावा जो विशेष श्रेणी जो मिली हुई है, कोई एक्स सर्विसमैन है, कोई जो प्लेयर है स्टेट लेवल के, तो उनके लिए वो भी अपना जो सर्टिफिकेट है वो लेके जाएं, अपना मैरिज सर्टिफिकेट। और कई हैं जिनके पास मैरिज सर्टिफिकेट अभी उन्होंने अप्लाई किया है, तो आप उसकी एक बार कॉपी जो मिलती है रिसीट वगैरह, तो वो भी आप साथ में ले जा सकते हैं। उसके अलावा जो और है सेवारत होने के साथ अगर मूल प्रमाण पत्र एवं दस्तावेज़ और स्वयं का पहचान पत्र आवश्यक आवश्यक रूप से लाएँ, फ़ोटो आपको ले जानी है, आधार कार्ड अवश्य ले जाना है और विस्तृत आवेदन के साथ प्रमाण पत्रों एवं दस्तावेजों की स्वयं द्वारा प्रमाणित प्रति संलग्न करें। स्वयं द्वारा प्रमाणित मतलब कि आपको खुद को अपने साइन करके ले जाने हैं, जो भी आप लगा रहे हैं, कोई भी आधार कार्ड की कॉपी भी लगा रहे हैं तो उस पर भी आपको साइन करने हैं, कोई मार्कशीट लगा रहे हैं तो उस पर भी आपको साइन करके ले जाने हैं। तो मैं डॉक्यूमेंट के लिए दूसरा वीडियो बना रही हूँ। हालाँकि मैंने इससे पहले भी बता दिया था, क्योंकि ये स्पेशली वीडियो बनाया मैंने कैरेक्टर certificate के लिए। हाल हाँ जो इससे पहले भी मैंने बताया था कि आप किस तरीके से जो बना सकते हैं, जो जिन लोगों को पता नहीं था कि कैसे बनाना है प्रोसेस तो आप इस तरीके से जल्दी से जल्दी अप्लाई कर सकते हैं। जैसे ही आपका जो डेट आएगी इसकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की, उससे पहले जो है आपका ये आ जाएगा, क्योंकि इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और जैसे उनको पता होगा कि जैसे आप ज्वाइनिंग के लिए कर रहे हैं तो काफ़ी जल्दी हो जाता है। और इसमें जैसे लिखा हुआ है, जो नीचे डिटेल्स थी वही ऊपर भी है कि आपको क्या क्या लेके जाना है, वो सारी डिटेल्स आप एक एक अपनी चेकलिस्ट बनाएँ कि आपने ये चीज़ें एक अपनी जो भी आप फ़ाइल बना सकते हैं उसमें एक एक को टिक करें कि ये भी रख लिया ऐसा करके, तो आप पूरा एक एक रख के पूरा फ़ोटोकॉपी वगैरह ओरिजिनल वो सारा जमा लें, क्योंकि जैसे ही आपकी डेट आने वाली है उससे पहले आप जो भी कोई डॉक्यूमेंट नहीं है तो उसके लिए जल्दी से अप्लाई कर दें, क्योंकि दस दिन के अंदर या आठ दिन के अंदर तो कोई भी बन के आ जाता है। अगर पैन कार्ड नहीं है तो पैन कार्ड भी आजकल जो है ऑनलाइन बन जाते हैं और सात दिन के अंदर आ जाता है, अगर नहीं तो बनवा सकते हैं। और इसके अलावा जो जगह है कि आपको कहाँ पर जाना है तो वो यहाँ पे लिखी हुई है ही। जो ये NTT के लिए जो होगी जांच दस्तावेजों के लिए तो वो होगी दस बजे से निदेशालय समेकित बाल विकास सेवाएँ महिला एवं बाल विकास विभाग टू जनपथ गांधीनगर जयपुर पर पात्रता की जांच एवं दस्तावेजों के सत्यापन हेतु आवश्यक रूप से उपस्थित होवे। तो आप ये देख सकते हैं। और इसके अलावा जैसे ये जो लिस्ट आई है, क्योंकि कई बोल रहे हैं कि कब तक जो है सेकंड लिस्ट आएगी, तो उसके बारे में मैं बता दूं। जैसे इसमें लिखा हुआ है कि अभी जो है 1.5 मतलब डेढ़ गुना जो अभ्यर्थियों को सूचीबद्ध किया है अभी तक, लेकिन उसके आगे ये भी लिखा हुआ है कि ये सूची पूर्णतया अस्थायी और अनंतिम है, मतलब प्योरली प्रोविजनल है, मतलब ये डिसाइड नहीं है कि एक ही आएगी। इसके बाद जैसे बुलाए तो एक डेढ़ गुना है, लेकिन अगर इसमें जिनके पास वैलिड डिग्री नहीं है फिर भी हो गया है, कईयों के पास NTT की डिग्री भी नहीं होने के बावजूद उन्होंने दिया है और उनका सेलेक्ट हो गए हैं। तो फिर जैसे इनको टोटल जितनी भी इनकी वैकेंसी तेरह सौ के आसपास अगर नहीं मिलते हैं तो ये वैसे तो सेकंड लिस्ट निकलेगी। तो जैसे कि अब ये सितंबर तक फ़र्स्ट प्रोसेस तो पूरी होगी, तो मुझे जहाँ तक लगता है या तो सितंबर के एंड तक या फिर अक्टूबर में जो है आपकी जो सेकंड लिस्ट है वो ज़रूर आएगी, क्योंकि काफ़ी हालाँकि काफ़ी लोग ऐसे हैं जिनका NTT का वैलिड नहीं है, क्योंकि सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ यह है NTT के अंदर, क्योंकि काफ़ी स्टेट में जो NTT है वो वन ईयर का है तो उन्होंने भी अप्लाई किया है, जबकि इसमें जब नोटिफिकेशन आया था तो उसमें साफ-साफ लिखा था। और इसमें भी हालांकि जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वाला जो आया है उसमें लिखा हुआ है कि आप सबसे पहले नोटिफिकेशन पढ़कर आएँ अच्छे से, क्योंकि उन्होंने इसीलिए कहा है क्योंकि उनको सभी को पता है कि जो NTT का जो जो इन्होंने गाइडलाइन बताई है वो ये है कि मिनिमम दो साल का तो होना ही चाहिए। उसके बाद है जो आपका इंस्टीट्यूट है जहाँ से आपने NTT की है वो जो है वो NCTE से मान्यता प्राप्त होना चाहिए। तो काफ़ी लोगों के हैं जो NCTE से मान्यता प्राप्त नहीं है, वो दूसरे जो संस्थाएं हैं उनसे मान्यता प्राप्त हैं तो वो नहीं चलेंगे। ओनली NCTE से मान्यता प्राप्त ही जो संस्थाएं हैं जिन्होंने कर वहाँ से करी है वो ही चलेंगे, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ये फ़र्जी इंस्टीट्यूट भी थे जिन्होंने जो NTT की डिग्री बांटी थी। तो जो भी इम्पोर्टेंट था वो मैंने आपको बता दिया है, और जो उसके रिक्वायरमेंट थी NTT की NTT बनने के लिए, तो मैं कब से, जब से मैंने ये कोर्स स्टार्ट किया था तब से बता रही हूँ कि दो वर्ष का डिप्लोमा ज़रूरी है, ज़रूरी है, नहीं तो आप वैलिड नहीं होंगे। तो मैं आज फिर से मैंने बता दिया है, तो ये आप देख ही लिए होंगे और आपने पढ़ भी लिया होगा नोटिफिकेशन, जहाँ पे भी आप देख रहे हैं दो वर्ष का ही मांग रहे हैं। तो जो भी डिटेल थी तो मैं अब तक पूरा बता चुकी हूँ। उसके अलावा भी अगर आपको कोई क्वेरी रह जाती है तो आप मुझे ईमेल कर सकते हैं या फिर कमेंट में कमेंट करके पूछ सकते हैं, तो मैं आपका रिप्लाई ज़रूर करूँगी अगर मुझे रेलेवेंट लगेगा तो। तो मैं आपको अपनी ईमेल आईडी बता देती हूँ। तो ये है मेरी email ID, it is Sneha thirty at the rate Gmail dot com. तो इस पर आप मुझे ईमेल कर सकते हैं, तो मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूँगी। और पहली बार इस चैनल पे आए तो सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, और जो भी NTT का जिन्होंने एग्ज़ाम दिया था, जो शॉर्ट लिस्ट है उनके उनके साथ ज़रूर शेयर करें। So thank you.